Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में बात करेंगे ICICI PO programme के सिलेबस के रिगार्डिंग, मतलब कि उसका जो एग्जाम होता है, ठीक है, तो उसके सिलेबस के रिगार्डिंग के कितने सब्जेक्ट्स से होते हैं और साथ में उसमें कितने चैप्टर से कहां-कहां से क्वेश्चंस आते हैं, तो उसकी बात करेंगे आज। सारे चैप्टर्स के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, साथ में कहां-कहां से क्वेश्चंस आते हैं और, और साथ में कौन-कौन से चैप्टर्स आपको प्रिपेयर करने हैं उसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। प्लस मैं आपको ये भी बताऊंगा कि निगेटिव मार्किंग होती है या फिर नहीं होती है, कितने देर का एग्जाम्स होता है और एग्जाम का लेवल आजकल क्या आ रहा है, उसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। और अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर दो, साथ में bell icon को प्रेस करना ताकि मेरी सारी वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये जो आईसीआईसीआई का जो एग्जाम होता है, ठीक है, 60 मिनट का ये एग्जाम होता है। जो असेसमेंट टेस्ट आपका होता है 60 मिनट का होता है, मतलब एक घंटे का। तीन पेपर उसमें पूछा जाता है, वर्बल एबिलिटी जिसको कि इंग्लिश बोलते हैं, एनालिटिकल एबिलिटी जिसको कि रीजनिंग बोलते हैं, और न्यूमेरिकल एबिलिटी मींस मैथ्स। तो ये इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स जो है आपके पूछे जाते हैं और उसमें जो चैप्टर्स पूछे जाते हैं उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। उससे पहले आपको ये बता दूं कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो आपको सारे क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करने को कहे जाते हैं जब आपको मेल आता है तो, ठीक है, और आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट भी करने चाहिए, इसलिए कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। बट इसका मतलब ये नहीं कि आप तुक्का लगा दो, तुक्का लगाने से कुछ नहीं होगा, तुक्का भी उस पर लगाओ जहां पर आप श्योर हो, नहीं तो बेकार में ऐसे में मतलब फालतू में जो आपको पता नहीं है ऐसे ही तुक्का मार दिया तो वो मत करना आप। तो अब बात करता हूं मैं चैप्टर्स के बारे में। सबसे पहले मैं बात करता हूं रीजनिंग के बारे में। तो रीजनिंग में जो आईसीआईसीआई का एग्जाम होता है थोड़ा सा डिफरेंट होता है एक्सिस बैंक के ABYB से और HDFC future banker से, ठीक है, इससे थोड़ा सा डिफरेंट होता है। वो ये होता है कि रीजनिंग में इसमें आपको स्टेटमेंट एंड अजम्पशन और स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, इनसे जो है आपको थोड़ा सा ज्यादा क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। उसके बाद syllogism, blood relation, puzzle. Puzzle में भी आपको कुछ इस तरीके के पजल आते हैं कि जैसे कि Ramesh is heavier than Suresh and Rekha is lighter than Neelam. तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस आते हैं, उस पे आपको बेस्ड 2, 3 या 4 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो ये जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं ये है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का सैंपल पेपर्स का, ठीक है। जब आप वहां पर जाओगे तो आप खुद से भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चंस है आपको मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं कि टफ लेवल के नहीं होते हैं। अगर आपने प्रिपरेशन की है, अगर आपको रीजनिंग पता है, ठीक है, रीजनिंग के बारे में अगर आप आपने प्रैक्टिस की है रीजनिंग को, तो आपको इजी टू मॉडरेट लेवल के लग सकते हैं, लेकिन हाँ टफ लेवल के क्वेश्चंस नहीं होते हैं, वो मैं पहले ही बता दूं। अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं होगी देन ऑब्वियसली ये एग्जाम आपको टफ लगेगा, या फिर कोई भी एग्जाम आप दो आपको टफ लगेगा, ठीक है। तो ये हो गई रीजनिंग की बात। यहां से आपको थोड़े से ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो चैप्टर्स मैं आपको बता रहा हूं ये सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। उसके बाद जो भी मैं अभी इंग्लिश में आपको बताऊंगा और मैथ्स में, ये सारे मस्ट जो करने हैं चैप्टर्स वो आपको करने ही हैं। इसके बाद अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाए तो फिर आप अलग और भी चैप्टर्स कर सकते हैं। उसके लिए मैंने पीबीआरएम की और ABYB की जो वीडियोस बनाई है उसमें मैंने बुक्स के बारे में भी बताया है, तो आप उस बुक को खरीद सकते हो, वो बेसिक बुक है, ठीक है, जिससे कि अगर आप प्रैक्टिस कर लो तो आप इन सब एग्जाम्स को इजीली क्रैक कर सकते हो। उसके बाद अब बात करते हैं इंग्लिश के बारे में, ठीक है। तो अब सबसे पहले ये स्क्रीन पे देखो, ये कुछ क्वेश्चंस है, ठीक है। तो इंग्लिश में जो आता है फिल इन द ब्लैंक्स आपका आता है। उसके बाद और आपको फिल इन द ब्लैंक्स मतलब बनाने के लिए आपको वर्ड्स के मीनिंग पता होने चाहिए, प्लस आपको जो सेंटेंस जो अरेंजमेंट होता है, मतलब अरेंज इन सेंस मेरा वो कहने का मतलब है कि आपको सेंटेंस का मीनिंग पता होना चाहिए कि सेंटेंस क्या बोल रहा है। उसके साथ साथ आपको जो वर्ड दिए जाते हैं उस वर्ड के अगर आपको मीनिंग नहीं पता है तो फिर आप नहीं कर पाओगे। और ये तभी आप कर सकते हो जब आप एक रेगुलर मतलब कि आप स्टडी कर रहे हो, रीड कर रहे हो इंग्लिश को, ठीक है। उसके बाद आपकी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से आपके क्वेश्चंस आते हैं, एक पैसेज दिया रहता है आपको, उस पैसेज से जो है पांच या दस क्वेश्चंस आपको रहते हैं। तो वो जो क्वेश्चंस होते हैं उसके आंसर आपके पैसेज में होते हैं। तो जब तक आपकी रीडिंग हैबिट नहीं होगी, अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं होगी, तो फिर आपको बार बार वो पैसेज को रीड करना पड़ेगा, जो कि टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा फिर आपका। तो ये आपके लिए काफी नहीं होगा क्योंकि आपके पास 60 मिनट्स है, लिमिटेड है, तो आपको वो भी देखना है। तो ये है। और 20-20 क्वेश्चन सारे सारे सब्जेक्ट से आते हैं। 20 क्वेश्चन आपको आएंगे मैथ से, 20 क्वेश्चन इंग्लिश और 20 क्वेश्चन रीजनिंग से, तो टोटल 60 क्वेश्चंस होते हैं। उसके बाद दो चार क्वेश्चन जो और आपको हो सकते हैं वो साइनोनिम्स एंटोनिम्स से होते हैं, मतलब कोई वर्ड आपको दिया रहता है उसके सिमिलर कौन सा वर्ड है, कोई वर्ड दिया हुआ है उसके ऑपोजिट, उसका ऑपोजिट मीनिंग क्या होता है। तो ये कुछ बेसिक्स हैं, आई थिंक ये बेसिक ही है इंग्लिश के जो आपसे पूछे जाते हैं। और ज्यादा से ज्यादा अगर आपको क्वेश्चन हो सकता है तो सेंटेंस रीअरेंजमेंट का, ठीक है, फाइव या सिक्स आपको सेंटेंस दिए रहेंगे, ठीक है, वो अनअरेंज्ड रहेंगे, आपको उसको अरेंज करना है कि सबसे पहले कौन सा आएगा सेंटेंस। मान लो A B C D E F आपको छह सेंटेंस दिया हुआ है और उसमें आपको जो है अरेंज करना है कि सबसे पहले कौन सा सेंटेंस आएगा, बी आएगा या सी आएगा, उसके बाद डी, उसके बाद ए, तो इस तरह से। तो ये आप एक ही बेस पे कर सकते हो। जब तक आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं होगी, आपकी इंग्लिश थोड़ी अच्छी नहीं होगी, तब तक आप इस चीज को नहीं सॉल्व कर पाओगे। उसके बाद आप बात करते हैं मैथ्स की। तो मैथ्स में जो ज्यादातर आपको क्वेश्चंस आएंगे वो परसेंटेज रिलेटेड जो चैप्टर्स हैं वहां से क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको ये सारे चैप्टर्स पते हो, मतलब पता होना चाहिए अच्छे से, जैसे कि profit and loss, percentage, ratio, proportion, उसके बाद time and work, age, average, partnership. उसके बाद अगर एक मतलब पांच क्वेश्चन जो आपको आते हैं वो आते हैं डीआई से, ठीक है। तो डीआई आपको इजी वाला रहता है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो सकता है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चंस ओवरऑल देखा जाए, जो मैंने आपको चैप्टर्स बताए, ठीक है, और आप जाकर के क्वेश्चंस भी देख सकते हो, बहुत ज्यादा मतलब हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं होते हैं, बेसिक्स होते हैं। आई थिंक अगर आप प्रिपेयर करने के बारे में पूछोगे कि कितने दिन में प्रिपेयर हो जाएगा, तो अकॉर्डिंग टू मी अगर आप सिक्स आवर्स या फाइव आवर्स भी अगर आप डेली पढ़ते हो तो one month is more than enough, या फिर 45 डेज ले लो, ठीक है। 45 डेज में आप आराम से इन सब एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर सकते हो, जो कि बहुत इजीली आप क्रैक कर सकते हो। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि पिछले जो एग्जाम्स हैं उसके रिव्यू के क्वेश्चन जो स्टूडेंट ने मुझे शेयर किए हैं, ठीक है, उसके वीडियोस भी जो है ऑलरेडी मेरे चैनल पे हैं। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जा सकते हो, वहां पर आपको जो फोल्डर्स मिलेंगे वो सारे फोल्डर को चेक कर लो, वहां पे आपको सारे टाइप्स के वीडियो मिल जाएंगे, ग्रुप डिस्कशन, इंटरव्यू, एग्जाम्स के रिव्यू सारे आपको मिल जाएंगे। और अगर आप अगर बुक्स के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो बुक्स के बारे में मैंने ऑलरेडी मतलब वीडियोस में बताया है। मेरा पीबीआरएम वाला जो सिलेबस का वीडियो है वो देख लेना आप, उसमें जो बुक मैंने बताया है वो बेसिक बुक है, ठीक है। क्वेश्चंस बहुत ज्यादा हैं उसमें जो आपके प्रैक्टिस करने के लिए मोर देन एनफ है, तो वो सारे क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर लो, या फिर आप ऑनलाइन भी कर सकते हो अगर आप बुक परचेज नहीं करना चाहते हो तो। तो आप क्वेश्चन देख लो कि किस टाइप के आते हैं, उस टाइप के क्वेश्चन आप ऑनलाइन सर्च कर लेना, आपको मिल जाएंगे बहुत सारे, तो वहां से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। बट जो आपका मतलब मेन जो बात है वो है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए किसी भी चैप्टर पे। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फिर आपको क्वेश्चन आएगा तो आप उसको आराम से इजीली सॉल्व कर लोगे। अब बात रहती है कम टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व करने की विद इन अ मिनट, तो विद इन अ मिनट आप एक ही बेस पे सॉल्व कर सकते हो और उसका कोई भी शॉर्टकट नहीं है, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जितना ज्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज्यादा आप में स्पीड आएगी, जितना कम आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपको लेट लगेगा और आपके पास वहां पे लिमिटेड टाइम होता है, ओनली सिक्सटी मिनट्स। तो आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस को ज्यादा प्रैक्टिस करो ताकि आप सारे क्वेश्चंस को आराम से डील कर पाओ। और मैं एक बात आपको बता दूं कि वहां पे निगेटिव मार्किंग नहीं होती है एग्जाम्स में, तो आप सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। तो आप अगर अच्छे से आपने अगर प्रिपरेशन की है तो आप इजीली सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। उसके बाद मैं बात करूं ग्रुप डिस्कशन के बारे में और इंटरव्यू के बारे में, तो इंटरव्यू से रिलेटेड जो वीडियोज हैं और रिव्यू के भी जो वीडियो है, ठीक है, वो मेरे चैनल पे है। आप इंटरव्यू वाले फोल्डर में जाना, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे वहां पे आपको मिल जाएगा। और जो ग्रुप डिस्कशन है उसका आपको ऑलरेडी टॉपिक मिलता है ईमेल में, उस साइट से आता है आपको, तो वो पांच टॉपिक आपको प्रिपेयर करना है। वो भी कैसे करना है मैंने उस पर वीडियो बनाया हुआ है, सारे वीडियोस का लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में विजिट कर सकते हो, वहां पर आपको सारे वीडियोस जो है वो आपको मिल जाएंगे वहां पर, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके थ्रू भी जो भी मैंने क्वेश्चंस बताए हैं, मेन इंपॉर्टेंट है कि जो भी आपको क्वेश्चंस बताए जाते हैं आपको वो प्रैक्टिस करना है, सिर्फ सुनने से नहीं होता है, आपको वो प्रैक्टिस करना पड़ेगा, चाहे वो ग्रुप डिस्कशन हो या फिर इंटरव्यू हो या फिर आपका एग्जाम हो। तो अगर आपको एग्जाम में पास करना है तो क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने ही होंगे। तो फ्रेंड्स ये था आईसीआईसीआई के रिगार्डिंग सिलेबस। आई होप के ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना and don't forget to subscribe. Thank you.